हर्याना में सियासी पारा चड़ने रगा है सियासी जो घटना करम है वो रंग बदल रहे हैं नितरव देवंटर उनके अंदर नया पना रहा है अभी तर ऐसा लगता था कि जैसे हर्याना के अंदर जो चुनावी फाइट होगी वो कॉंग्रेस और भारती जल्टा पार्टी में सीधे-सीधे होगी ऐसा लगता था कि जैसे जो छेत्रिये दल है चाहिए वो जन्मयाएक जल्टा पार्टी है इंडियन नेशनल लोगदल है या बहुझन समाज पार्टी और आम आदमी पार्टी ऐसा लगता था कि शायद वो कुछ बड़ा नहीं कर पाएंगे लेकिन पिछले 58 घंटे में जो गटना करम चेंज हुआ इंडियन नेशनल लोगदल के सुप्रीमों अभै सिंग चोटाला लखनव पहुचे और जाकर के बहुचन समाज पाटी की जो सयोजक हैं करता धरता है कुमारी मायवती उनसे मुलाकात की यानि कि एक बार फिर से बहन भाई की जोड़ी बन गई और चर्चाएं चल पड़ी की हरियाना के अंदर तीसरे मोर्चे की भी गुणजाईश है कुछ इसी को लेकर के कि क्या हरियाना में कॉंग्रेस और बीजेपी में सीधी फाइट होगी या फिर तीसरा मोर्चा इसको टाइट करेगा इसको लेकर मैं तर्चा में हूँ और मेरे साथ मौदूध है बहुत बरिश शत्रकार बिजंदर बंसर जी बंसर जी स्वागत है आपका तो बंसर जी पहली लाइन हम यह देखे कि इंडियन नेशनल लोगदल और बहुजन समाज पारिटी का ऐसा लगता है और घटबंधन होने के पीटिटियर हैं वह जी तो तक बंन तै है बिलकुल तो घटबंधन के लिए अभय सिंग चोटाला है लखनो गये थे और जो यारतारीक सा समय दिया गया या तो ईक बिलकुल तै है परिवारों में एक या दो दौर की वारता हो चुकी है क्या ये परिवार भी गठे हो सकते हैं कि इन बखेंड ये ये जा दो दौर भटता है्च और इसलिए नहीं हो सकते हैं ये विशलया के आजनेमिस शोटाला और उनके परिवार की विड़ार्भार है वह अभेत इस दमाज में ये भी है कि अभैसिंग चोटाला के पास कोई पॉलेटिकल लेगेसी नहीं है जी ताव देविलाल की पॉलेटिकल लेगेसी चाहे आज उसे खिसक गई है ये बीजेपी का साथ देने की वज़े से लेकिन इस समय ऐसा आएगा तो साल वाद धाई साल वाद कि वो पॉलेटिकल लेगेसी को लेकर के आगे बड़ते चले जाने की जन्नायक जन्ता पार्टी अभी यानि दुशन चोटा इंतजार कर लेंगे अगली टाउन का बजा है वो अभैसिंग मूटाला या परिवार वापिस जाने के जी अच्छा दूसरा सवाल ये रंसल जी कि क्या हर्याना के अ आमादमी पार्टी आजाए या उसके थाथ में चंदरशेखर की भीमार्मी या शर्थ बवार की पार्टी समाजवादी पार्टी को ऐसा भी हो सकता है क्या देखे मैं आपको बताओ के हर्याना का जो पॉलिटिकल बेश है वो फ्रंट लाइन में तो हो गया बीजेटी और कॉंग्रेट का समाजवादी पार्टी का हर्याना को ले करके को बहुत ज़्यादा उनका इंगित नहीं है वो जब कभी बनेगा तो वो कॉंग्रेश से साथ की बनेगा वो कॉंग्रेश से अलग गठवंदन नहीं बनेगा समाजवादी पार्टी कॉंग्रेश से तर नहीं जाएगी समाजवादी पार्टी की आम आजमी पार्टी प्रश्ची तो यह जो तारे दल है एक जच्पा इंसे अलग रहे हैं तो अभी से समझावता यह भी हो सकता है कि जन्नाइक जन्ता पार्टी का एक वार फिर पार्टी के साथ तूट गया फिर बसपा का राजमार सेनी की पार्टी की लुफतांत्रिक सरक्षा पार्टी इसके साथ तूट गया पर्मनेंट दोस्त नहीं है जब मैं जब फायता नजर आएगा मैं वहां चला जाओंगा यह राजमी का सिद्धान पना रखाय लोगा जो जो जन्नाइक जिन्ता पार्टी के नेता तुस्विन स्योटाला को सारे चार साल बात रशातल दिखाई देरा है वह इसके दिखाई बारते जिन्ता पार्टी को समर्थ हम नहीं बेखें लिए तो एक नितलिये के साथ अपनी तरकार चला लेती यह थी हो सकता साथ एक तुर्षण सुटाला को उस्वें समझावता करने के लिए तो सबसे ज़्याजा आतुरता थी वह यह थी कि यह जो दस MLA आए हैं उन्हें से तीन ही उसके काडर बेस्ट लोग हैं बाकि जो साथ लोग हैं देविंदर भब्ली रामकुमार गौताम यह जो गिनाम से आग यह सब बीजेपी कॉंग्रेस के जो है ना मांगे हुआ है जी जी तो यह साना हो के बीजेपी सेंटर में भी है बीजेप अच्छा में हुआ है तो इनको दर इस्टा में हुआ है तो पूरी तरीके से थे सक्टा में भागेदारी देए और बातिजन्दापारटी की बीजो उस समय केंद्रे नेत्रिस्था वो यह चाहरा था कि हम मनौरलाल को थोड़ा सा बैलेंस करके चले हैं और तो इनके मूम आ अच्छे मलाईदार मंत्रादय माने जाते हैं सारे दुशन चुटावा के पास ते हो और उसका इन्हें खामयादा भी बबदना पड़ रहा है लेकिन अब जो परिस्तिफिया वनी है अब एसी चोटाला के इस तुरुक के चाल से वो परिस्तिफिया वनी है कि क्या इनका जो गठबंदन है वो दिकवनिय वनायेगा मुकावद अजी ही वेटिश मशल्चनल लोगंज़न और बिस्ति का गठबंदन कैस्ट मुकाबले को ट्रिकवनिय कम लें जायेगा या कुछ सीटों पर मुकाबले तक सिमित रहे गहा तो अब इतक तो जो हम लोग मानड़कर चल र नहीं रही बिल्कुल यो अनुसुचित जाती के लोग हैं वो यह समझ गहें कि मायावती उनके साथ खिलवार करती है जी ऐसे इनियन नेशनल लोगन भी अब जातों की एक्षटरस पार्टी नहीं रह गई है बिल्कुल बिल्कुल जादा तर जात गोपंदर सिंग उड़ा प एक काम होगा कि भारते जंदा पार्टी में भी और कोंग रेस में उस ऐसे कंडिडेट है इंसका टिकट नहीं बिलेगा इंसका टिकट कट जाएगा कि लिए तत कि अगरे दो।वकिे कंडिडेट कि रूप में नेय'll पाल रहावाथ 24282 ऐसंतनी मती जिए किसी आप टिकट नहीं मिला प्लेटबॉर्म उतके तयार हो जाएगा पहले ही यहां जा सकते हैं उनके इमेलों और वस्पा का गटबंदन पेक्टंद के लिए तयार है कि जाट भी मिलेंगे डलेट भी मिलेंगे और मैं पहले रही चुपावी वस्पास है और में पुद ब्रामन पार्टिय का टिकेट ना दे तो वह बहां चले जाए नेनपाल को भी टिकेट ना मेरे तो सब्सक्राइब ने चनाव लड़ना वो देख लेए उपे मतलब एक मंच तयार हो गया उन लोगों के लिए प्यूज तयार हो जाए तो पीजेटीवी एक चाहती थी कि एक एक एता मंच तयार हो जाए तो हमें कम नुक्सान पहुचाए और कॉंग्रेस को जाए नुक्सान पहुचाए जी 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 तो ये वह जाए का तनिस का कम्भिनेशन अगर कहीं 10 अजार वोट भी खराब करता है कि इसीulी क काल कहीं एक निए तो वो जी कैन्सान ंख फान चांवल बनाने मतलब है कि वह जब थिर्कॉन्य मुकाब्लगता है थी वह पहले नंबर तर जी और आमने सामने की टक्टर होती है बीजेटी और कॉंगरेश की तो फिर कॉंगरेश नंबर बन पे रहती है यह आज की ताहिक के शनेलियों है वह पंधरा सीट भी इनको चैनिद करने पड़ेंगी कहा हो सकती है जैसे मुझे रखता है कि गुरुगराम जिने में कोई भी असर होगा इस गटवंदन का इंडियन नैशनल लोगने लिए लोजन समाझ पाइटी का अगर परिदाबाद में जाएं तो ऐसा होगता कि हथीन और प्रत्रा दो विदान सभा ऐसी है कि जहां पर कुछ ये इनके पास केंडिट आए तो ये तिकोने की स्थिती में पहुंच जाएं हर जगह होगा देखें आप एनाइटी में मुस्लिम हैं चलिस हैं फिर ये किसी कंजिडेट को जाट को खड़ा कर दे एनाइटी से तो वो सिद्धा सिद्धा कॉंग्रेश के नुफ्सान है ना ठीक बाद विल्कुल तो हर जगह ये और किको में अभी बहुत जल्द होगी अभी समझोता हुआ नहीं है अगर मैं यह हैं कि पार्टी जिन्ता पार्टी के लिए समझोता सबसे ज़्यादा फायदे बन रहेगा तो कोई अधी शोक्ति नहीं होगी जब तक चुनाव रजदीक आएगा चुनाव की गोशना होंगी नए समीकल बनेंगे नए गठ सब्सक्राइश है आम आदमी पार्टी जन्राइक जन्रता पार्टी के फिर रहे चुके हैं पहले वह भी बात रहेगी अच्छे फिर कुछ ऐसे के जैसे मेहम वाले विदायक हैं बलराज कुंडू की अपनी पार्टी और जो पुरुक्षेतर लोगसभाद चुनाव में सब पलराज कुंडू यह कह रहे हैं राजडेशिक्स कलियारों में आकर के कि मैं अपकी बार 40 चीटों पर कंडिडेट खड़ाई करूंगा जी और मेरे कंडिडेट कौनेस को नुसान करेंगे कि तो नमाँ प्राका रहे हैं मांग यह फून से चुनाव करती है जैसे माणवाली होती है कि कोई बीट का रास्ता निकाल ले को समझावता हो जाए तो मेरी भी बनी रहे है तुम्हारी बनीता है अब तो आप परिजना कि जैसे आप लोग सुनाव में देख रही कि कि लास कि ये साथ कोई समझाता नहीं करेंगे लिए कि मेरा ये दावा है कि आमादनी पार्टी के नेता भी कॉंग्रेस के नेता भी कि वही दिल्ली और हर्याना में विधान सबस्ता नेता पर कोई गढ़ बंदन नहीं तो यह क्या सोच है रंसा साथ जिसना कह रहा है कि अपनी पार्टी के में उन्हों ने भी कहा है कि हम नपए कि नपभे की पीटों पो चुना गड़ेंगे जो सरकार बनाने वाले लोग हैं, उनमें पुपंदर होता है, उनमें राउल गांदी है, उनमें मलिकार जुन है, उनमें रीपक बावरिया, जब कि लोग बैठेंगे तो ये इसकी गनित लगाएंगे, ज़राम आदमी पार्टी सब जगा अपने संडी देट उतारेंगे, और जाहा है, वो गाली देंगे सुनाब के दौरान तो पीजेटी को भी उतनाए देंगे, तो कॉम्रेस को भी उतनाए देंगे, तो वह वहाओ खराब ना करने की बजाया है, ये चैपांच सीट को सम्झाता कर जाएंगे, कर जाएंगे, नौ विदान सबाद की एक कुर्शे लोग सबावा पीट आती हैं तो जिए पुछ ऐसी सीटे हैं सहरी सीट जहां प्रोएस को यह लगता है कि पहुंद पाएंगे जैसे परिदवाद ओर परिदवाद की सीट है सहरी सीट आप पार्टी का चाहिए कि वहां से एक पंजाबी को टिकट दे देगी और कहँए लगन तो यह जो आगले बार चुना लड़ना हमने दो बार तो आपको चुना टिकट दे दिया और यह आमाजी पाटी का है और अगर आमाजी पाटी ने किसी नए पंजाबी को टिकट देती कौने उसके समर्चन कर रही है तो बहुत सब्सक्राइब कर देट हो जाएगा उसके सामने नरेदर उसका जैसे बीज़ेपी के कंडिडेट प्रिक भी निपाएंगे उनके लिए पर लाना पड़ेगा वे फुल गोल जैसे मजबूत कंडिडेट विल्कुल बल्कुल बल्कुल तो यह सिद्धी बन सकती है य तो मानके चला जाएगा वैसे घटना करम और चेंज होंगे बड़ी तेजी से एक संभावना ये भी है कि जेज़ेपी और आमाद्मी पार्टी के अंदर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस एक बार फिर से वापिस दिखाई दें तीसरी संभावना ये है कि और जो छेत्रिये दल है या जो लोकल घट जो लोग है या जो छत्रफ है उनको एकठा राम बंद किया जाए उसके लिए कौन नेत्रतर करेगी बहुत सारी बाते है अब चुनाव में और चीज़े बदलेंगी देखिए दो बार में प्रदान मंस करें तो यूपी में टैनी के बेटे को टिकट दे जिया बिल्कुल और बिल्कुल इस वार जी विदान सभा चुनाव में कसंकाल गूजा से भी कहते हैं तुम अपने बेटे की टिकट पकड़ो ही है यहां से और यह हमें नौ सीटो की गारेंटी को बनाओ अपने बेटे को लड़ा विद्ध को टिकट दे देंगे लड़ाओ यहां से लड़ाले गौहाना से लड़ाले अपने एक आदमी लड़ाले और रमेश कौसिक पहले भी अपने बेटे की पैर भी कर रहे थे कई दिन बीच में कि उनके बेटे को जच कर लिया ज़े अगरा भी करा करके उन्होंने राजनीती में लेकिन ये उनके साथ जो वो कांड हो गया सब्सक्राइब लोग सब्सक्राइब नहीं थी एक बार विपलव कुमार देव जी किया मैं भी गया हुआ था तो मैंने देखा वहां रमेश कॉशिक जी थे अपने बेटे को साथ वाए थे कि मैं रिजाइन करवा दिया बेटे का और इसकी तजारी करानी है तो हो सकता है कि रमेश कॉशिक को भी बीजेपी से सहारा मिल जाए और रमेश कॉशिक का जण्ड़ा बुलंद रह जाए आगे के लिए कैसा हो समबह यह है? आगे जाहं जाहे इनको लगता होगा लेटे कि इस वार में विलिटी देखेंगा, इस वार कोई ऐसा नहीं माना जाएगा कि राव इनर्जीट ने कह दिया तो नर्वीर राव दर्वीर जैसे ससक्ता आदमी का टिकेट कार्ट दिया जाए तो विपल गोहल जैसे तसकता आदमी का टिकेट कार्ट दिया जाए इस वार प्योंक में नहीं है एक सब्सक्राइब बाता में बढ़ी में ब्योंक तो मान के चला जाएं कि अपने आपको कैसे प्रूव करें आज वो शिकायत गई एक बनवारी जाजी के सामने एक DTP की डिस्टिक टांट डानर गी और उन्होंने पहला सुनते ही कुछ देखा नहीं क्या है क्या नहीं और DTP को सब्सक्राइब कर दिया, इससे पहले कमरगुप्ता जी की कि मीटिंग थी उसके अंदर नों दो लोग से स्पैंड कर दिए राव अवैर सिंग की मीटिंग थी तो उन्हों ने एक आदमी को से स्पैंड किया मनला एक नया ट्रेंड है और मुझे लगता है कि यह जो बीजेपी के नेता आय मंत्री है या जो विदाया कें को यह दिखाने के लिए कि हम पूरी तरह एक्टिव थे और हम पूरी तरह एक्शन में रहे हमेशा और ताकि आगे उनके नों घत्रा ना वने मखबुजी आप ठीक कह रहे हो बस्के पलवल वाली घत्ना के बारे में तो मुझे कितीनी ये भी जानकारी दिये कि वो डीटीपी जो सस्पेंड किया है कि इतना गलत किया है कि उसे पूरे जो पांट कंट्रि प्लानिंग में बेर्टमेंट में माना जाता है उसे सबसे हिमांदार अधिकारी के रूत में अच्छा अधिकारी माना जाता है तो उसकी सिकायद की और मंसरी को भरा गया और मंसरी ने भी सोचा है कि यार मैं एक कमेटी में यह जो है चमतकार का दिखा दूँगा इससे फब्लिक सेंपेथी मिलेगी वीडिया कबरेज बिलेगी अला कि इन सब चीजों का ना बहुत दुगदाई असर होता है जैसे एक बच्चा अगर पूरे साल तो पढ़े नहीं और एक रात में पूरी किताब को पढ़े और पूरे रात जगा करके पूरी किताब को पढ़े तो जब पेपर उसके आप लग जाती है यही बीजेपी वालों के लिए अपने चैनलेंज लग जो उनके अंदर अदर चाब आया सब कुछ और अब तीसरा चैनलेंज यह कि जो नहीं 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 गढ़ेंगे यह कितना असर करेंगे इस पर नजर रहेगी पूरी पूरी तरीके से नजर रहेगी इसनमें बीजेपी के सामने बहुत बड़ी सुनोती है एक मैं कहावत को ज़रा सब मॉडिफाई करके कह रहा हूं कि बीजेपी इसनमें अपना हाथ रखते ताये पर भी रखते है तो उसके यह विश्वास नहीं करेगा किसे इंका हाथ जल रहा है जी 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 इनके साथ सेंपेटी करने बड़ा मुश्किल है बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल है हाँ चमतकार करने का अवसर है चमतकार करेंगे तो कुछ नब कुछ पाएंगे अभी चमतकार उनके कुछ नहीं किया है ना सब करने कर दिया परिजान पत्र में रखते हां पंचाए चरपंचों को 21 लागों पे सकर्टेंडर का निजी करन दे दिया हमने इन सब चीजों से कोई फरक नहीं पड़ने वारा है और पता नहीं मेरा आपने कितना गलस होगा कितना सही होगा अभी तक तो मैं लोगसभा चुनाव में तो जो कहता आ रहा हूं जो मैं समझता आ रहा हूं अपने अनुभव के आदार पर वही होता जा रहा है मैं यह मानगर के चल रहा हूँ तो विधान सवा सुनाओ में भारती जिन्ता पार्टी के सामने कॉंग्रेस का वरकर लोग सवा से की चार गुना ज्यादा ताकत ज्यादा मेंदूती के साम करेगा एक तो कॉंग्रेस वाले वरकर में कॉंफिडेस आ गया कि हमने पांच जीद ली और बारती जंटा पार्टी वालों के अंदर एक बड़ी दिक्कत है आपने ब्रूप सही कहा जो यूटर्ल वाली बात चल रही है इससे असमंजस में बीजेटी का वरकर है असमंजस में बीजे के सामने पांच सीट ले जाएंगे तिक भी पाएंगे तरह वो हल्के पड़ गए जी और उद्धान सबाद चुनावा में वो ऐसे हवाई जहाद पर सवार होंगे अपी उप्साह के में आत्म रित्वाद के में कि वो 90 सीट में से सरी 50 सीट तो गलत बांट नहीं लिए कि मैं अप्र नहीं मेंगे तो ऑफोकस किया सेजा ने कि शोड़ा ने किया सिर्था पे पिरन्या तिंग ने पोछनेट ने खिवर चिवर रोकस्वन रॉटा रॉटा रॉटकरि पे इन वो सीटों पर फोकस किया तो यह अपने आप लुखाव में आ गई अगर यह पांगर के ताथ जो भी रहा कॉंग्रेस का हुआ एंटी बीज़बी बेव होई वो सम्मिल करके वो तीन सीट आई मगोजी मैं आज कहता हूँ जी अगर करंग सिंग गलाज को फईज़वाद लोगसवाद सीट से सिकत मिलता जी तो यह मेहंदा परताप से चारीस परसेंट जादा मजबूद कंडिडेट होता हूँ करंग सिंग डलाज पलगर जले से ही दो लाग वोटों का गयट यह दे करके ज़़द जाते हैं और महंदा प्रताप सिंग के लिए उससे जादा महाँ करंग सिंग के लिए बनता है ने तरफक इतना तो रहता ही रहता तो इस में जो चुनाव लड़ा ने लोग सबादा वही है समझे लड़ा के यार इस वार सरकार तो आनी रही इस वार तेन्सराना तो आनी रहे हैं और हम ने एक रौतक की और असी रौतक की सीट के लिए कॉंग्रेस में क्या क्या रिक्षपनाए कि कोसली वो विदानसवा सीट में हम पीछे ना रह जाए इसलिए रावदान सिंग को विवानी मेंदरगड शीट से चुनाव लडवाया करनाल पंजाबी को दिया विवानी अहीर को दिया ताकि तीनों साइड के वोट अहीरों में मेरा प्रवाब हो जाए पंजाबियों से मिल जाए पंजाबियों को सबसे ज्यादा में बिल्कुल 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 यह हुआ तो अगर आवास नहीं कर पा रहा है कि एसे कि इतनी बड़ी हो जाएगी कि हम हमेरे लिए जीतना भी मिश्किन हो जाएगी बिल्कुल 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 तो मानके चलें कि अगरा आगे का जो माहौल है जो तुनावी माहौल बनना है उसके अंदर एक नई रवानी आएगी कॉंग्रेस और बीजेपी दोरों के लिए अपने अपने चैनलेंज तो ही है इनके साथ एक चैनलेंज ही आएंगे जो नए मोर्चे नए गटवंदन वो कितने फलिभूत होंगे और सबसे प्रमुक्वात की जिन लोगों को बीजेपी और कॉंग्रेस में जो वहां है क्योंकि दोना पार्टियों में कई के कैंडिट है तो उनके लिए अगले कई मंच और तयार हो रहे हैं कि यह देखे लोगतंसरी की एक खुशूर्ती है कि यह जब इस तरीके के जटवंदन बनते हैं तो इनका नुक्सान नहीं होता बहुत से लोग ऐसे होता जो पांट साल तयारी करते हैं अच्छा हिसाब करते हैं महिनत करते हैं और एट टाइम को पार्टी किसी ने किसी करने के लावा या अपने घर रैटने के लावा उसके पर कोई विकल्प नहीं होता है लेकिन अगार को तीसरा गटवंदन बनता है मजूद गटवंदन बनता है को समीका नंग बनता है तो बहुत से लोग अब जैसे आप मजूदी रिकॉल कर दीजे करेगा सरीडवास जिसमें आमाद्वी पार्टी होती जिसमें बसपा होती तो क्या करने सिंग दलाल चुना नहीं नहीं था मंच तो फिर क्या करें मन मतुछ करह जाता है तो चर्चा को यहीं बिराम देते हुए बश्रजी अपने दर्शकों को तो आने वाला समय है जो खासकर जिनका इंट्रेस्ट होता है राजदीशी के अंदर उनके लिए जरूरी यह कि आगे जो पारा और चड़ेगा भले आगे सावनभादों की गर्मी जो होगी वो जोसाने वाली होगी तो पॉलिटिकल पारा उनको शीदलता का एसास जरूर आप एर कंडिशन में बैठे हैं तो आपको ठंड़क का एसास होता है लेकिन अगर आप यह जो सावन के महीने में भाद निकलते हैं तो थोड़ी सी भूमेरी भी लगती है विल्कुल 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 आभी भूमेरी चल र सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही देश रोजाना की खबरे सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन